Hello guys, welcome to GraphicWiser. मैं हूं ऋषभ और एक बार फिर से मैं हाजिर हूं एक और नए एक्साइटिंग After Effects tutorial के साथ। तो आज का जो वीडियो होगा वो थोड़ा सा डिफरेंट होगा बिकॉज आज मैं आपको सिखाऊंगा कि किस तरीके से आप एक बहुत ही simple but professional product animation create कर सकते हो आफ्टर इफेक्ट के अंदर। अब ये ट्यूटोरियल काफ़ी ज़्यादा छोटा होगा तो प्लीज़ इसको आप पूरा वॉच कर लेना। तो चलिए अब स्टार्ट करते हैं। सो फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ पर मैंने एक mockup यूज़ किया हुआ है। तो एक चीज़ मैं पहले क्लियर कर देता हूँ कि ज़रूरी नहीं है कि हर बार क्लाइंट आपको mockup ही प्रोवाइड करेगा। कई बार क्या होता है कि क्लाइंट प्रोडक्ट की फ़ोटोग्राफी करा करके उसकी जो इमेज होती है वो आपको प्रोवाइड करते हैं। तो उस इमेज के अंदर आपको प्रोडक्ट का कटआउट क्रिएट करना होता है, शेडो क्रिएट करनी होती है एंड रिफ्लेक्शन भी क्रिएट करना होता है। बट इस ट्यूटोरियल को मैंने थोड़ा सा सिंपल बनाने के लिए यहाँ पर मैंने एक mockup यूज़ किया हुआ है। तो ये जो mockup है ये आपको फ्री पिक की वेबसाइट पर मिल जाएगा, मैं लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। बट इस mockup में भी मैंने काफ़ी सारे चेंजेस किए हैं ताकि मैं इसको आफ्टर इफेक्ट में ईजिली एनिमेट कर पाऊँ। तो वो जो चेंज करी हुई फाइल होगी उसकी मैं आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, आप जाकर डाउनलोड कर सकते हो। बेसिकली Project File के नाम से एक लिंक आपको मिलेगी जहाँ पर मैंने फोटोशॉप की फाइल और आफ्टर इफेक्ट दोनों की आपको फाइल दे रखी है। आफ्टर इफेक्ट की मैंने इसलिए दे रखी है ताकि अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम होती है इस ट्यूटोरियल से रिलेटेड तो उसको आप चेक कर सकते हो। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। ओके, तो सबसे पहले हम अपने आफ्टर इफेक्ट को ओपन कर लेंगे और यहाँ पर जो मैंने आपको Project File दी हुई है पीएचडी फाइल, इसको आपको आफ्टर इफेक्ट में इंपोर्ट कर लेना है। तो यहाँ पर हम ड्रैग कर देते हैं और यहाँ पर हम इसको एज अ कॉम्पोजिशन इंपोर्ट करेंगे। इसको मैं ओके कर देता हूँ एंड यहाँ पर हम डबल क्लिक करेंगे तो ये हमारी इस तरीके से कॉम्पोजिशन आ गई। यहाँ पर हमारी सारे लेयर्स आ गई, ठीक है। और ये जो लेयर है इसको लाइटिंग वाली, इसको हम लॉक कर देते हैं बिकॉज इसका हमें ज़्यादा कुछ काम है नहीं। ओके, सो अब यहाँ पर हमको इसकी animation क्रिएट करनी है। तो अब किस तरीके से क्रिएट करनी है, बेसिकली ये जो हमारा प्रोडक्ट है ये हमारा लेफ्ट टू राइट स्लाइड होके आएगा और यहाँ पे थोड़ा सा यहाँ पर रोटेशन भी होगी एंड जो प्रोडक्ट यहाँ पे आएगा तो ये प्रोडक्ट रोटेट होता हुआ आएगा, ठीक है। तो यहाँ पर सबसे पहले हम यहाँ पर एक नल ऑब्जेक्ट क्रिएट कर लेते हैं। राइट क्लिक करेंगे, न्यू एंड नल ऑब्जेक्ट, ठीक है। इसको मैं यहाँ पर रख देता हूँ और इस नल ऑब्जेक्ट को हम इस बॉटम पे लगाएंगे। बेसिकली ये जो हमारा नल ऑब्जेक्ट है ये बोतल को रोटेट करने के काम आएगा। जब यहाँ पर हमारी बोतल आएगी तो ये थोड़ा सा रोटेट होगी, ठीक है। तो उसके लिए यहाँ पर हम नल ऑब्जेक्ट ऐड कर रहे हैं। ओके, सो यहाँ पर मैं ऐड कर देता हूँ और इसको मैं नाम दे देता हूँ राइट, बिकॉज ये हमारे राइट की रोटेशन को कंट्रोल करेगा। एंड यहाँ पर हम इसको करेंगे कंट्रोल टी और इसको हम यहाँ पर उठा करके इस लेफ्ट पे रख देंगे, ठीक है। तो इसका मैं नाम दे देता हूँ लेफ्ट ठीक है। तो यहाँ पर राइट एंड लेफ्ट दोनों तरफ हमने एंकर पॉइंट्स ऐड कर दिए हैं। अब यहाँ पर हम कुछ लेयर्स को एक दूसरे से पेरेंट करेंगे। अब पेरेंट किस तरीके से करना है, यहाँ पर आपको ये पेरेंट का साइन दिख रहा है। बाय द वे अगर आपको ये नहीं दिख रहा है तो आप एफ फोर प्रेस करोगे तो आपको ये साइन दिखने लगेगा। अब यहाँ पे जो हमारी लेबल वाली लेयर है इसको हम सिलेक्ट करेंगे और इसको पेरेंट कर देंगे इस बोतल से। तो जहाँ जहाँ पर हमारी ये बोतल मूव होगी, लाइक अभी अगर मैं इस बोतल को मूव करूँगा तो ये जो हमारा टेक्स्ट है या डिज़ाइन है जो भी है ये इसके साथ साथ मूव होगा, ठीक है। सो, अब यहाँ पर हमने इसको पेरेंट कर दिया है। अब इसके बाद हम इस बोतल को पेरेंट करेंगे इस राइट से एंड इस राइट को पेरेंट करेंगे हम इस लेफ्ट से, कुछ इस तरीके से, ठीक है। सो, अभी इस बोतल की पोजीशन एंड रोटेशन हम राइट से कंट्रोल करेंगे एंड इसकी जो यहाँ पर रोटेशन होनी है यहाँ पर हम इसको लेफ्ट से कंट्रोल करेंगे, ओके। अभी थोड़ा सा कंफ्यूजिंग लग रहा होगा बट आगे धीरे धीरे आपको समझ में आने लगेगा। अब यहाँ पर हम जाएंगे एक सेकेंड और दस फ्रेम पे। अब यहाँ पर ये जो हमारा राइट वाला है इससे हम बोतल की पोजीशन को भी एनिमेट कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम इस राइट को सिलेक्ट करेंगे एंड यहाँ पर हम इस शेडो को सिलेक्ट करेंगे एंड दोनों की हम पोजीशन को एनिमेट करना है। तो यहाँ पर हम पी प्रेस करेंगे इसकी पोजीशन के लिए और यहाँ पर हम एक की लगा देंगे। अब इसको हम लेके आएंगे अपने पहले फ्रेम पे। अब इसको हम स्लाइड करेंगे तो यहाँ पर हम क्लिक करेंगे एंड शिफ्ट होल्ड करके इसको हम स्लाइड कर देंगे लेफ्ट की तरफ, तो बिल्कुल स्ट्रेट स्लाइड होगा, ठीक है। तो ये कुछ इस तरीके से स्लाइड हो रहा है। बट अभी मैं चाहता हूँ कि यहाँ पर जो हमारा डिज़ाइन है, जो हमारा टेक्स्ट है वो रोटेट हो, तो ऐसा लगेगा कि हमारी बोतल जो है वो रोटेट होके आ रही है, ठीक है। तो वो चीज़ किस तरीके से क्रिएट करनी है, तो अभी इसके लिए हम क्या करेंगे, ये जो हमारी लेबल वाली लेयर है, ये जो हमारा टेक्स्ट वाली लेयर है, इसको हम सिलेक्ट करेंगे and control shift C press करेंगे इसको प्री कॉम्प करने के लिए। और यहाँ पर मैं इसका नाम चेंज कर देता हूँ लेबल टेक्स्ट, ठीक है। एंड इसके अंदर हम जाएंगे। अब यहाँ पर हमको सिर्फ और सिर्फ ये डिज़ाइन दिख रहा है, ओके। अब इसको हम डुप्लीकेट करेंगे तो यहाँ पर हम सेलेक्ट करेंगे इसको और कंट्रोल डी प्रेस करेंगे इसको डुप्लीकेट करने के लिए एंड क्लिक करेंगे, शिफ्ट होल्ड करेंगे और इसको ड्रैग कर देंगे राइट की तरफ। मेक श्योर कि जहाँ पर हमारा ये टेक्स्ट ख़त्म हो रहा है वहाँ से हमारा ये अगला टेक्स्ट शुरू होगा, ठीक है। एंड अगेन इन दोनों को हम सेलेक्ट करेंगे, कंट्रोल डी प्रेस करेंगे और इसको मैं लेके आ जाता हूँ ऊपर और अगेन हम क्लिक करेंगे, शिफ्ट होल्ड करेंगे और इसको भी हम ड्रैग कर देंगे राइट की तरफ। एंड इसको आप एरो से भी मैनेज कर सकते हो, ठीक है। सो अभी यहाँ पर हमने अपने टेक्स्ट को यहाँ पर मैनेज कर दिया है। अब यहाँ पर हमारा टेक्स्ट आ गया, बट यहाँ पर अभी एक प्रॉब्लम हो रही है कि हमारा टेक्स्ट है, जो हमारा डिज़ाइन है, वो यहाँ पर इस बोतल से बाहर जा रहा है। तो हमको इस डिज़ाइन को इस बोतल के अंदर ही रखना है। तो अब वो किस तरीके से करना है, यहाँ पर हम इस बोतल को सिलेक्ट करेंगे, इसकी एक डुप्लीकेट कॉपी क्रिएट करेंगे और इसको इस लेबल वाले लेयर के ऊपर लेकर के जाएंगे। एंड यहाँ पर पहले इसका मैं नाम चेंज कर देता हूँ मैट, बिकॉज इसको हम एज अ मैट यूज़ करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर हम जाएंगे अपने ट्रैक मैट में और यहाँ पे जो लेबल वाला टेक्स्ट है हमारा इसको हम कर देंगे। बाय द वे अगर आपको ये ट्रैक मैट का ऑप्शन नहीं शो हो रहा है तो आप यहाँ पर एफ फोर प्रेस कर सकते हो, आपको शो होने लगेगा, ठीक है। अब यहाँ पर हम इसको कर देंगे अल्फ़ा मैट। तो अब ये जो हमारा टेक्स्ट है, ये जो हमारा डिज़ाइन है, ये सिर्फ और सिर्फ हमारी बोतल के ही ऊपर शो करेगा, ओके। एंड मेक श्योर कि जो हमारी लेबल वाली लेयर है वो हमारी बोतल से पेरेंट होनी चाहिए, ठीक है। सो, अभी हमको क्या करना है कि अभी हमको इसकी पोजीशन को भी एनिमेट करना है, तो हम के प्रेस करेंगे, अपने लास्ट की फ्रेम पे जाएंगे और यहाँ पर हम पी प्रेस करेंगे इसकी पोजीशन को एनिमेट करने के लिए एंड की ऐड करेंगे एंड जाएंगे अपने पहले फ्रेम पे एंड यहाँ पर ये जो हमारे लेबल है इसको हम थोड़ा सा ड्रैग करेंगे लेफ्ट की तरफ, ठीक है, थोड़ा सा और कर देते हैं। सो, अभी यहाँ पर हमारा एक इल्यूजन क्रिएट हो गया कि हमारी जो बोतल है वो रोटेट होते हुए आ रही है, ठीक है। अब इसके बाद हमें यहाँ पर इस बोतल को जहाँ पर रुकेगी वहाँ पर भी हल्का सा यहाँ पर रोटेशन होगी इस तरीके से। तो वो चीज़ हमें किस तरीके से करनी है, यहाँ पर हम राइट वाले नल को सिलेक्ट करेंगे एंड शिफ्ट के साथ आर प्रेस करेंगे इसकी रोटेशन के लिए। अब हम पाँच फ्रेम पीछे जाएंगे। अब फ्रेम्स आगे पीछे करने के लिए आप पेज अप या पेज डाउन का यूज़ कर सकते हो या फिर आप कंट्रोल के साथ एरो का यूज़ कर सकते हो। लाइक एक दो तीन चार पाँच, पाँच फ्रेम पे पीछे जाऊंगा और यहाँ पर हम रोटेशन को ऑन कर देंगे। तो यहाँ पर जिसकी रोटेशन है वो मैं लगा देता हूँ अराउंड फाइव डिग्री पे एंड जाएंगे अपने पहले फ्रेम पे और इसको हम कर देंगे ज़ीरो डिग्री, ठीक है। एंड अगेन हम जाएंगे अपने लास्ट की फ्रेम पे एंड यहाँ पर हम जाएंगे पाँच फ्रेम आगे, तो एक दो तीन चार पाँच एंड यहाँ पर हम इसकी रोटेशन को कर देंगे ज़ीरो, ठीक है। तो अभी हमारी जो रोटेशन है वो कुछ इस तरीके से एनिमेट हो गई। अब इसको हमें थोड़ा सा लेफ्ट की तरफ रोटेट करना है, तो उसके लिए हम अपने लेफ्ट वाली नल ऑब्जेक्ट को सिलेक्ट करेंगे एंड आर प्रेस करेंगे रोटेशन के लिए और यहाँ पर एक की लगाएंगे एंड यहाँ पर हम जाएंगे पाँच फ्रेम आगे, दो तीन चार पाँच और यहाँ पर हम इसकी वैल्यू माइनस में करेंगे बिकॉज हमें इसको लेफ्ट की तरफ रोटेट करना है। तो लाइक मैं यहाँ पर देता हूँ अराउंड माइनस का टू एंड अगेन हम जाएंगे पाँच फ्रेम आगे एंड यहाँ पर हम कर देंगे इसको ज़ीरो। एंड इसके बाद हम अपनी नीचे वाली जो लेयर है राइट वाली, यहाँ पर इसकी रोटेशन को ऑन करेंगे एंड देन हम जाएंगे पाँच फ्रेम आगे एंड यहाँ पर जिसकी रोटेशन है इसको हम कर देते हैं अराउंड लाइक बहुत ही हमको हल्की सी रखनी है, लाइक पॉइंट सिक्स के अराउंड एंड देन फाइव फ्रेम्स आगे एंड यहाँ पर हम इसको कर देंगे वापस से ज़ीरो। तो अभी ये जो हमारी animation है वो काफ़ी ज़्यादा बोरिंग लग रही है, तो इसको थोड़ा सा इंटरेस्टिंग बनाते हैं। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, ये जो हमारी राइट वाली लेयर है इसकी पोजीशन को हम सिलेक्ट करेंगे एंड ये जो लेबल वाली इसकी पोजीशन है इसको हम सेलेक्ट करेंगे एंड शेडो वाली पोजीशन को हम सेलेक्ट करेंगे एंड एफ नाइन प्रेस करेंगे इसको इजी करने के लिए एंड जाएंगे अपने ग्राफ एडिटर में और यहाँ पर हम अपने स्पीड ग्राफ को ओपन करेंगे और यहाँ पर जो इसका ग्राफ है इसको हम लेफ्ट की तरफ ट्विक कर देंगे थोड़ा सा, ठीक है, कुछ इस तरीके से। तो ये बोतल हमारी स्टार्टिंग में फास्ट आएगी एंड देन स्लो हो जाएगी। थोड़ी ज़्यादा फास्ट हो गई मेरे ख्याल से, थोड़ा सा और स्लो कर देते हैं। सो, अभी ये तो हमारी animation स्टार्टिंग से सही लग रही है, बट यहाँ पर, यहाँ पर हमारी जो शटल हो रही है animation ये हमारी थोड़ी सी सही नहीं लग रही है, तो इसको हम सही करते हैं। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, सारे बीच वाले कीज जहाँ जहाँ पर हमने वैल्यू चेंज करी हुई है, लाइक यहाँ पर हमने वैल्यू चेंज करी थी, यहाँ पर चेंज करी थी और यहाँ पर हमने चेंज करी थी, इन सबको हम सेलेक्ट करेंगे, एफ नाइन प्रेस कर देंगे, ठीक है, एंड जाएंगे अपने ग्राफ एडिटर में एंड इस बार हम चूज़ करेंगे वैल्यू ग्राफ, ठीक है। अब यहाँ पर इस वैल्यू ग्राफ को भी मैं थोड़ा सा ट्वीक कर दूंगा, लाइक इसको हम थोड़ा सा बढ़ा देते हैं आगे एंड ये वाला जो ग्राफ है इसको भी हम हल्का सा बढ़ा देंगे एंड ये वाले ग्राफ को भी हम थोड़ा सा ट्वीक कर देंगे एंड ओके। सो अभी देखते हैं कि हमारी animation किस तरीके की लग रही है। ओके, सो हमारी animation काफ़ी अब सही लग रही है, ठीक है। तो अभी हमें क्या करना है कि हमारी जहाँ पर animation ख़त्म हुई है यहाँ पर, अब इसके बाद हम चाहते हैं कि यहाँ पर एक लाइट जो है वो यहाँ पर स्वाइप हो, तो उसके लिए हमें क्या करना होगा, हमें एक इफेक्ट ऐड करना होगा। तो यहाँ पर हम इस बोतल को सेलेक्ट करेंगे और इसके ऊपर हम इफेक्ट ऐड करेंगे। बाय द वे यहाँ पर इफेक्ट ऐड करने के लिए मैं यहाँ पर एफएक्स कंसोल यूज़ कर रहा हूँ। अगर आपके पास एफएक्स कंसोल नहीं है तो आप इफेक्ट पैनल पे जा करके इफेक्ट सर्च कर सकते हो। अभी आपको सर्च करना है सी सी लाइट स्वाइप, तो ये यहाँ पे आ गया। अब यहाँ पर ये जो आपको पॉइंट दिख रहा है यहाँ से आप इस लाइट को स्वाइप कर सकते हो। तो यहाँ पर ये जो इसकी डायरेक्शन है इसको मैं ज़ीरो डिग्री पे कर देता हूँ ताकि ये बिल्कुल सीधी लाइट यहाँ पर पड़े, ठीक है। सो अभी इसको हम इस बोतल के बाहर रखेंगे और यहाँ पर हम इसको एनिमेट करेंगे। तो यहाँ पर हमारी की ख़त्म हो रही है, तो इसको थोड़ा सा आगे हम बढ़ाएंगे और इसकी जो की है उसको ऐड करेंगे और जाएंगे अराउंड चार सेकेंड तक एंड इसको हम उठा करके इसके आगे कर देंगे। सो अभी देखते हैं कि हमारी animation कैसी लग रही है। सो इनकी कीज़ को हम थोड़ा सा मैनेज करेंगे। तो यहाँ पर मैं यू प्रेस कर रहा हूँ इसकी की को देखने के लिए एंड यहाँ पर हम इसको थोड़ा सा आगे बढ़ा देते हैं। तो अभी सही लग रहा है कुछ, ठीक है। तो अभी हम क्या करेंगे, अभी इन सारी लेयर्स को पहले तो मैं इसके लॉक को ओपन कर देता हूँ एंड यहाँ पर हम इन सारी लेयर्स को वापस से बंद कर देते हैं। अब यहाँ पर एक चीज़ आप देखो कि हमारी यहाँ पर animation ख़त्म हो रही है, लाइक यहाँ पर ख़त्म हो गई। अब इतने फ्रेम्स में हमारी कोई भी animation नहीं हो रही है, ठीक है। तो ये चीज़ बहुत ही ख़राब लग रही है। तो अब इसको सही करने के लिए हम क्या करेंगे, इन सारे लेयर्स को सिलेक्ट करेंगे एंड इन सबको हम प्री कॉम्प कर देंगे। तो इसका मैं नाम रख रहा हूँ अपना मेन एंड यहाँ पर हम स्केलिंग ऐड कर देंगे, एस प्रेस करेंगे इसकी स्केलिंग के लिए एंड यहाँ पहले फ्रेम पे आएंगे एंड यहाँ पर मैं इसको 120 कर देता हूँ, अराउंड 120। तो अभी हमारी animation कहीं पर भी स्टिल नहीं होगी, वो हमेशा चलती रहेगी। मेरे ख्याल से 120 थोड़ा सा ज़्यादा है, 115 कर देते हैं, अभी सही है। सो, अभी ये हमारी animation हो चुकी है रेडी। आई होप कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक कर देना और अगर अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं अगले वीडियो में एक और नए एक्साइटिंग ट्यूटोरियल के साथ। Till then good bye.